नमस्कार, chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है ayurvedic surgery. आइए देखते हैं इस टॉपिक को विस्तार के साथ। Central council of Indian medicine, जो कि आयुष मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्था है और जिसका कार्य भारतीय चिकित्सा प्रणाली को विनियमित करना है, ने हाल ही में एक नोटिफिकेशन को जारी किया है। इस नोटिफिकेशन के जरिए ayurvedic डॉक्टरों को अंठावन तरह की सर्जरी की इजाजत दी गई है, यानी देश के ayurvedic पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर भी एलोपैथिक डॉक्टरों की तरह ऑपरेशन कर सकेंगे। इन अंठावन तरह की सर्जरी में उनतालीस जनरल सर्जिकल प्रक्रियाएं और आंख, नाक, कान और गले की उन्नीस प्रक्रियाएं शामिल हैं। और इन अंठावन तरह की सर्जरी में ट्रेनिंग लेने के बाद ये पोस्ट ग्रेजुएट छात्र स्वतंत्र रूप से सर्जरी की प्रैक्टिस कर सकते हैं। Central council of Indian medicine के इस नोटिफिकेशन को जारी करने के बाद मेडिकल जगत में ayurveda बनाम एलोपैथी विवाद खड़ा हो गया है और इस नोटिफिकेशन को लेकर indian medical association ने भी अपना विरोध दर्ज किया है। IMA के अनुसार ayurvedic पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टरों द्वारा एलोपैथिक डॉक्टरों की तरह ऑपरेशन करना इलाज का नया रूप देगा, जो आधुनिक चिकित्सा के लिए बुरा है। और IMA ने इलाज के इस नए रूप को मिक्सोपैथी की संज्ञा दी है। अब हम बात करते हैं ayurveda एवं शल्य चिकित्सा की। तो ayurveda में जड़ी बूटी, लोहा, पारा, सोना, चांदी जैसी धातुओं से इलाज किया जाता है। वहीं ayurveda में सर्जरी का अहम या महत्वपूर्ण स्थान है। प्राचीन ayurvedic ग्रंथ सुश्रुत संहिता में विशेषज्ञता के आधार पर ayurveda को आठ भागों में बांटा गया है। इन आठ भागों में से पहला भाग है काय चिकित्सा या मेडिसिन, यानी ऐसी बीमारियां जिनमें अमूमन दवा से इलाज मुमकिन है, जैसे बुखार, खांसी, पाचन संबंधी बीमारियां। दूसरा भाग शल्य तंत्र यानी सर्जरी, वे बीमारियां जिनमें सर्जरी की जरूरत होती है, जैसे फिस्टुला, पाइल्स आदि। तीसरा Shalakya Tantra या ईएनटी, आंख, कान, नाक, मुंह और गले के रोग से संबंधित। चौथा कौमार भृत्य मतलब महिला और बच्चे, इसमें स्त्री रोग, प्रसव विज्ञान, बच्चों को होने वाली बीमारियों के इलाज का जिक्र है। पांचवा अगध तंत्र मतलब विष विज्ञान, ये सभी प्रकार के विषों जैसे सांप का जहर, धतूरा आदि जैसे जहरीले पौधों का शरीर पर पड़ने वाले असर और उनकी चिकित्सा का विज्ञान है। छठा रसायन तंत्र यानी रेजुवेनेशन और जेरिएट्रिक्स, इसमें इंसानों को स्वस्थ कैसे रखा जाए और उम्र का असर कैसे कम हो, इसका वर्णन किया गया है। सातवां वाजीकरण तंत्र यानी सेक्सोलॉजी, इसके अंतर्गत लंबे समय तक काम शक्ति को कैसे संजो कर रखा जाए, इसका वर्णन किया गया है। और आठवां और अंतिम भूत विद्या यानी साइकेट्री, यह मनोरोग से संबंधित है। सुश्रुत संहिता में सर्जरी के तीन भागों का वर्णन है। पहला भाग है पूर्व कर्म मतलब प्री ऑपरेटिव, दूसरा प्रधान कर्म यानी कि ऑपरेटिव, और तीसरा पश्चात कर्म मतलब पोस्ट ऑपरेटिव। और सुश्रुत संहिता में 100 प्रकार के सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट की भी चर्चा है। आयुर्वेद में कई सर्जरी के तरीके आधुनिक सर्जरी के समान है, जबकि आयुर्वेद के सर्जरी के तरीके से उच्च विशेषज्ञता वाले सर्जरी जैसे कि न्यूरो सर्जरी वह संभव नहीं है। अब हम बात करते हैं कि नई अधिसूचना से पहले के नियम क्या थे। तो आयुर्वेद में पोस्ट ग्रेजुएट से संबंधित दिशा निर्देश समय समय पर इंडियन मेडिकल सेंट्रल काउंसिल के द्वारा जारी किया जाता है और वर्तमान में 2016 ईस्वी में जारी दिशा निर्देश लागू हैं। इसके अनुसार आयुर्वेद से संबंधित पोस्ट ग्रेजुएट के छात्रों को तीन क्षेत्रों में जैसे शल्यतंत्र, शालाक्य तंत्र, प्रसूति एवं स्त्री रोग, इन तीन क्षेत्रों में विशेषज्ञता प्राप्त करनी होती है और इन क्षेत्रों में विशेषज्ञता प्राप्त करने के बाद इन पोस्ट ग्रेजुएट छात्रों को एमएस डिग्री यानी master in surgery in Ayurveda की डिग्री दी जाती है। आयुर्वेद के प्रैक्टिशनर के अनुसार आयुर्वेद कोर्स में अगर छात्रों को पंजीकरण कराना होता है तो फिर उन्हें नीट पास करना होता है। आयुर्वेद के अगर ग्रेजुएट कोर्स की हम बात करें तो इसकी अवधि साढ़े चार वर्ष की होती है और उसके बाद एक वर्ष का इंटर्नशिप भी होता है, जिसमें छह माह का आयुर्वेद अस्पताल और शेष छह माह सिविल जनरल प्राइमरी अस्पताल में गुजारना पड़ता है। और अगर आयुर्वेद के पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स की बात करें तो इसकी अवधि होती है तीन वर्ष की। साथ ही अस्पताल में इन पेशेंट या आउट पेशेंट विभाग में क्लिनिकल पोस्टिंग से भी गुजरना पड़ता है। इस नोटिफिकेशन से क्या लाभ हो सकता है? तो हमें यह पता है कि ग्रामीण क्षेत्र में एलोपैथिक डॉक्टर, जिसमें कि सर्जन भी शामिल हो, तो उनकी कमी है और ये एलोपैथिक डॉक्टर ग्रामीण क्षेत्र में सेवा देने को इच्छुक नहीं होते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में डॉक्टरों की इस कमी को दूर करने के लिए सरकार के द्वारा कुछ उपायों को स्वीकार किया गया है, जैसे रूरल बॉन्ड्स को जारी करना। आखिर ये क्या है वह देखिए। तो केंद्र के द्वारा सहायता प्राप्त मेडिकल कॉलेज में अगर छात्र पीजी कोर्स में दाखिला लेते हैं तो उन्हें एक बॉन्ड पर साइन करना होता है जो अनिवार्य है। बॉन्ड की शर्त के अनुसार छात्र को एक निश्चित अवधि ग्रामीण क्षेत्र या सार्वजनिक अस्पताल या स्वास्थ्य केंद्रों में सेवा देकर गुजारनी होती है और अगर कोई छात्र ऐसा नहीं करता है तो फिर उसे जुर्माना भी देना पड़ता है। दूसरा, मेडिकल कॉलेज और पोस्ट ग्रेजुएट सीट की वृद्धि करने की सरकार की योजना भी ग्रामीण क्षेत्रों में डॉक्टरों की कमी को दूर करने से संबंधित है और इसी दिशा में Ayurveda surgery से संबंधित दिशा निर्देश को जारी करना इस कमी को दूर करने में बेहतर उपाय हो सकता है। तो फिर indian medical association के विरोध का क्या कारण है? तो indian medical association के अनुसार वे चिकित्सा की प्राचीन प्रणाली का विरोध नहीं कर रहे हैं, परंतु इनका यह कहना है कि नई अधिसूचना सर्जरी के आधुनिक तरीके और ayurvedic तरीके को समान बता रहा है और यह भ्रम की स्थिति उत्पन्न करता है, साथ ही यह आधुनिक चिकित्सा क्षेत्र का अतिक्रमण भी करता है। वहीं IMA की चिंता का एक कारण यह भी है कि नीति आयोग के द्वारा चार समितियों का गठन किया गया है। ये चार समितियां संबंधित हैं मेडिसिन के विभिन्न प्रकारों के एकीकरण से। ये मेडिसिन के विभिन्न प्रकार हैं medical education, medical practice, public health, administration और रिसर्च। IMA का मानना है कि यह एकीकरण आधुनिक चिकित्सा को समाप्त कर देगा। इस प्रकार इस वीडियो में हमने ayurvedic surgery से संबंधित Central Council of Indian Medicine के नोटिफिकेशन पर चर्चा की। यह रहा इससे संबंधित प्रश्न कि अष्टांग हृदय निम्न में से किसकी रचना है? चार ऑप्शन है, ए सुश्रुत, बी वाग्भट, सी चरक और डी धन्वंतरी। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.